नमस्कार सात्यों, STDV PP YouTube चेनल पर आपका हार्दिक स्वागत और विटंदर आज की क्लास में हम पड़ेंगे, सिक्सक ट्रेनिंग बरति प्रिक्षा में पूछे गए पर्षन और उनका हल करना में सीखेंगे उन पर्षनों को हम बहुती कम समय में कैसे अलकर पाते हैं उसके बड़े मंग चर्चा करेंगे आज का हमारा पहला पर्षन है समान तिर्जिया वाली, बेलन और संकु में यदि बेलन का आयतन, दो संकु का आयतन के योगफल के बराबर हो तो बेलन और संकु की उच्चयों का अनुपात कितना होगा देखे हम कैसे करेंगे कि हमारे पास बेलन का आयतन बेलन का आयतन हमारे पास होता है पाई आ इसको एच और संकु का आयतन संकु का आयतन हमारे पास होता है एक बटा ते पाई आ इसको एच आप इस पर्सन में देढ़ा है संकु और बेलन की डिटिक्जिय क्या है संबाने तो और फर whispering उट इक्वेस टू आर्ट क्रों मालेंगी। यानि कि हम शंकु का आयतन को डबल कर लें तो मारा पास किसका आजएगा उपर वाले जाय संकु का आयतन आप है अखे जायिक को गर् Dec एक बटा तेन पाई आर स्कोर है अब देखें इसमें पाई से पाई हमारा क्या हो गया कैंसल हो गया आर स्कोर इदर भी है आर स्कोर से आर स्कोर बीच अब देखें एक य्यारो और स्कोर बेसकल का उचायों का जा गया। इस पर्षन में संकु अनुपात बेलन पूचयह, इसका आंसर वह जाएगा तीन अनुपात दू चलिए एक और परिसं करते हैं दू संबहु बूज़ो के 22 कौन कर्मस 45 डिगरी और 60 डिगरी है यदि परतेग बहुभूज के सिर्षों को उसके केंदर से मिलाया जाता है तो कर्मस N1 और N2 तिर्बूज बनते हैं तो N1 अनुपार N2 यात कीजिए देखें परसंग बहुत आसाल है क्या देर का है परतेग बहुत कोण 22 कोण देर का पहले संगु का 25 लिए और दूसरे के देर का हमारे पास है साट लिए और हम जानते हैं कि इस लगवुज का परतेग बहुत कोण जियाद करने का सुत्तर होता है तो इसमें हम पहले ज्याद कर लें इसमें बुजाए कि इतनी होगी देखी ऐसाथ है तो इसमें हम बाग रहेंगे तो बाग जाई का हमार तक्निवार पांट बाग मतलब इस सम्मोबुष में बुजाओ किसमें कितनी आठ और उसका प्रत्वेक बहिस कुन कितना है प्यतारश जीगी इसी परदर हम साथ वाले के जाद करें बुजाओ किसंग्या तो हमारे पास हो जाएगी तीन सो साथ बटा साथ एंड गरावर इसमा अगे छे इसमें बुजाओ के संग्या और इसमें कितनी हो गई आठ और इसमें बुजाओ का अनुपात नहीं पूचा है अमने पूचा गया लगी इसके शीट्सों को के अंदर से मिलाने पर जो तिर्बूच बन रहें उनकी शं आठ बुजाय होगे माले जी इसके अंदरियां पर प्रतिय बुजाओ का सब मिला दें अब देखे इसमें तिर्बूच काउंट कीजी खिता बने वारन तू थी पोर पाइव सिक्सेवन मतलब एंड बन का मान हमारा पास कितना आ गया आठ आ इसका मतलब क्या हुआ कि जितन अब देखे पुचे एंड वन अनुपात तो एंड वन अनुपात एंड वन तू इकोजट वह गया आठ अनुपात शे इसको अलकरने पर आजाएगा हमारा पास चार अनुपात थी बहुत ही आसान परसन है तो हम क्या कर सकते हैं जितनी बोजाए होगी उतने क्यों तो यह वाले करने की जुरूरत नहीं कि सिदाई आठ अनुपात शे एकोश्ट चार अनुपात थी नहीं इसका आंसर निकाल सकते हैं यह एक और परसन करते हैं हर्यालो राजस्तान से प्रेरित होकर एक विदाल्य में 25% नीम के पेड 15% जामून के पेड और 6 पीपल के पेड ल नीम तो कितने हमारे पास 25% और जामून जामून हमारे पास कितना हो गया 15% और शेर्स किया भी पीपल हमारे पास सेर्स मतलब 100 मैं से 25 यह चले गए और 15 यह चले गए मतलब चालीश पूदत होगे नीम और जामून के और वच्चे हमारे पास कितने सांट करेंस आप देंके पर संटर में देर का यह कि नीम के पूदे और पीपल के फोदों का अंतर कितना है अब देखें लेकिन 35 मंतर कितना रहा है इन्हों पर देखें साथ में से 25 कितना रहा है 35 पर तीस पर और ऐसे हमने बहुत सा क्यों संद किये प्रपीटल लोस्में कि और भी चप्रमान करेंगे एक इस उतर अप्ले करेंगे कि यह प्से श्यायक ग्याद करना उसे गोना कर लीजिए आप equivalent कि वास्तिक अंतर पास तो उपर अमेका रहेंगे करें यह जो ग्याद करना उसे 2 बहुत है यह सेवन टाइम सेवन को 56 करेंगे कितने टाइम्स यहां बज गया एट और ट्वन्टी एट इंटु ट्वन्टी कित हो गया हमारा पास 160 हो गया मतलब कुल पोदे कितने हमारा पास यही हमें पूछ लिए इस पर्शन में कितने हैं तो मियां हम सोके लिए 25 से बुड़ा करते हैं तो कितने अज़त हैं हमारे पास देखेंगे ग्राद कर लें हम इंटु बच्चीज इसको यह फाइफ दांस हो गया है यह सेवन और सेवन किस किता हो गया एट आट इंटु चार आट कितना होगी हमारे पास चारीस पोदे किसके होगे नेम के होगे और हम ऐसा भी निकाह सकते हैं कि 60 का 35 परटिस दांस वह से चालीस आता लेकिन इस रुटतर पिसायता से से जहां बटकर इंको जो ग्याद करने उससे गुणा कर लीजी तो नेम के पोदे ग्याद करने थ किसके बुणा करते हैं 15 से और इसी होगे नेम के और जामून के पोदों के बीच का अंतर की इतना है तो वही सेहं बटा सेहं करते हैं 56 बटा 30 और अंतर यांप दस आड़ कर दस चे गोड़ा पर लट इससे क्या होगा हमें बहुत ही कम टाइम में जो पता कर नोश कम सिधा ह आसरों करते हैं चलिए को परसं करते हैं अगला परसं है 130 किलमेटर की यात्रा में एक व्यक्ती ने 80 किलमेटर यात्रा 60 क्लम 59 पड़ती घंट के सपीड से की और 60 से ada 95 किलमेटर फदियुकल सब्सक् allons याद किजी में इसमें क्याली किका हुट्ण में आधी हमारी 130 साथ किलोमिटर परती गंटा की चाल से और सैस्म मतलब किती मत्की 20 안도ён करी 50 की पथी किलोमिटर परती गंटे की 40 कि पहले समय कैसा आता है दूरी बटा चाल से, ये दूरी बटा, चाल गल कितनी है, साठ तो हम ज़ाद कल लें गए, असी किलमटर को भी कितने सदवत देखी गई, तो असी में भाव देगी, साठ का, तो कैसे हो जेज़े, जीरो से जीरो पड़ जाएगा, इसका वो चार बटा थी तो क्यों गटे ती गंटे में इसने 80 km की आत्रा की आप दीकि 50 km की आत्रा 25 km पड़ती गंटे की स्पेट से की समय कितना लगा 50 बटा 25 तो कितना हो गया 2 गंटे में अब पूरी आत्रा के लिए इसको समय कितना लगा हम दोनों को जोड़ लेगी तो हमारे पास की आजाएगा चार प्लस तेन रिखता हो चें बटा तीन मतलब दस बटा तीन गंटे लिए पूरी आत्रा की आप देखें हम पूचा है वह सब चाहल कितने होगी तो दे पूरी कितनी हमारे पास यह सब्सक्राइब दस और तीन मतलब उपड़ा जाएगा इंटू तीन हमारे पास कितना होगा है वह चाहली सब्सक्राइब पर देखें हमारे अगला परसन है यदि किसी तिर्बुच की रचना के लिए पूजा बीसी बराबर साथ से में तता कौन ए वह कौन भी करम सब्सक्राइब पचाश टिगरी वह पैतालेश टिगरी हो तो तिर्बुच की रचना के लिए सई इसक्रेप कौन से हमें चारा विकल्पों में से चूज कर रहा है कि वह इस तिर्बुच की रचना किस परकार कर सकते देख इसको सीख लपन लिखवा इसक कोण यह हो गया हमारा कोण यह कितनों पचास पर कोण यह हो गया पैतालिस प्रीप अब देखिए इसकी रचना की स्वाइब कर सकते हैं कि हम जानते हैं कि तिर्बुच के तीनों कोणों का यह कितनों होता मारपास 180 होता 180 में से एक पचास आ गया दूसरा 45 आ तो बच्चा मतलब 180 में से इन दोनों का सम बाहर निकाल दे तो मारपास कौन से पूना जाएगा यह वाला पूना जाएगा तो इनका सम कितना होगे देगो पच्चास चब बंचान एक स्वाश्य में इस पंचान गड़ेंगे तो मारपास के हो जाएगा किच्छी आसी अब देखिए इस अब कर देंक आप यह पर पचास डिरी इता है यहां पर सीधा ब्लेगा तो मारप सब्सक्राइब है लेकिन दिक्कत के हैं हम कौन की पोस्यस्टन बनाए इस राइंग पर वह जब प्रोकस्टन पता नहीं कि हम यहां पर बंचास डिगरी बंचान बनाएं यहां पर 50 डिगर अगर इसका मान पता हो तो हम यह से आजब क्या दिए थि कोण मना कर सकते लेकिन इस पुजा के बारा कुछ ने आज़ा नहीं कर सकते तो इसके लिए हम क्या करेंगे यह नहीं की बिचुछा बिचास लिगरी का विदुब बनके हमारे पेचे असे डिगरी का और चांदे की साहिफा से अब क्या करेंगे इस वाले बुज़कों आगे बढ़ा देंगे और जहां पर दोनों बुज़य मिलें कि महां पर बिदुब को असर रख देंगे हम एक हमारे हमारे पॉंट केतना होजागा और चांज टीवी हो जाएगा तो इस तो सकाहर तो इस परगार पर्सुन को हम घर सकते हैं और पहला गलत इसलिए हो गया हमारा तक हुद्ध कमान हमारा पास है कि आए लगेवी का मान हमारे पास नहीं हैं तो इस पर प्रिफ कौर्ट कि इस रबनाई है उसको पेह नहीं कर सकते हैं और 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 स्वार्स कोई भी मान नहीं मान सकते हैं चलिए, एक और पर्षंग करते हैं इसमें चार विकल्प में से एक खोज़ा सा विकल्प से बटाने, देखिए, पहला विकल्प है, पहला विकल्प है, कोई भी पूण गंस के दो कि जीवधार समावत नहीं होती है, नहीं होती है, देखिए, सत्य है या आस्पत्य है, एक बा नहीं हो थे परसंद लिए दोज पर समाप्त नहीं होती है कि अगला विकल्प हमारे पास यदि किसी संक्या को वग पांच पर समाप्त होता है तो इसका गन 25 पर समाप्त होता है देखिए हम 5 का बन करते हैं 5 किस पर बज़्चीस के होड़ी हमारी 5 पर समाब्त हो रही है और इसका गन 600 निश्वर इसका गन क्या हो गए 125 जो हमार किस पर समाब्त हो रहा है 25 पर समाब्त हो रहा है मतलब यह विकल्प पर पास है एसा कोई पूर्ण गन नहीं है जो आठ पर समखत हो रहा है इसा कोई पूर्ण गन यह जो आठ पर समापत हो रहा है मतलब चोता विकल्प यह है कि दो अंको वाली संक्या का गन चार से छे अंको का होता है एक समी के 21 गनाकार बोक्स रखे जाते हैं तो गनाब की चोड़े यादतर कीजिए। है इसमें क्यों क們 संभ सब्सक्राइब उसी कर दो कि गर्णाब को सब्सक्राइब लगट इंठामे धर उन्हांड हुआ सबहुता हं दोचियों कि खीगे हों ने एक बाप आंप गुग math करने पोर 21 तोँ मारे यह इसकी बुजा देर के देर के कितने होग लिकर को तो पिच यह क्या क्या एगाक एकक इस गुणा करने पर आपकर सब्सक्राइब लेकित अगला परशने लेकि हमारा अगला पर्षन है कि येदी एक आयत की बुजा x प्लस दो एकई है तता इसका सेतरपल x स्कोर माइनस चाल बार एकई है तो बड़ी बुजा और छोटी बुजा की लंबाई का अंतर ग्यात कीजी लेकि आयत का लंबाई देर की हमारे पास x प्लस तो मतलों ये चोड़ें जाट करनी है चोड़ें होने की क्यूशन मत बढ़ा दिया हमने और हम जानते है कि लंबाई इंटू चोड़ें बड़ावर हमार की होता है ये होता है तो हम यहां पर एक बुजा रख दे एक प्लस दो इंटू पी बड़ाबर हो गया x स्कोर माइनस चाल अब दे और a-b इसके पूण अब a प्लस बी इंटू a-b तो यहां पर लगा दे तो क्या हो जाएगा x प्लस दो एक और b हो गए 2 और x-2 बड़ाबर हो गया x प्लस दो बी एकस प्लस दो शूर एकस प्लस virus तो घड़े THERE का मान हमारे पास आगया X माइनस दो मतलब कमकल दो दोगई और जोड़े है मर जोगी X मॉनास दो अब देखिए इस पॉच्छा में कि दोनुँ बुजाओं के बीच का उनतर अंतर मतलब क्या करें गिलाए के लू expecting पोर ड़ते तो देख से गना लंबा हमारे होगी X प्लस दो मास चोड़ को स्थी ऐसा करेंगी माइनस फ्ल्स माइनस माइनस से माइन आगे तो प्लस तूप्लस टूप होगी हमारे पास फोर 21 परसन के हो गया, आंसर हो गया, अगला परसन है मारे यह दी, 48 A Q B प्लस 120 A स्कोर 3 स्कोर, प्लस 24 A B Q बटे, 4 A प्लस 5 B का होल स्कोर बड़ावर 3 हो, तो हमें याद करना A इंटु B, A ड़ाट भी मतलब A इंटु B हमें याद करना, इसका बॉन्फल याद करना, तो देखी, इसका उनकैसा लें निशन में लेकर लेकर हो, आप देखी इस परसन क्या कोई आ रहा है, A शक्रमा अरहा है, SINGLE A तो आ रहा है, और सात तो B भी आ रहा है, तो मैं इसका कोई लेकर यह बिए, यह होगी, औ सलिए उसी परकार पांट तेष्ट ऑर पच्चीस और पच्चीस का सब्सक्राइब शर्ण होग जो सबस्क्राइब वेडी इस में से एक क्यूक मैं से एंसे इपूरा देख लाधि खोल प्लस का फॉबस आप देखें इसमें से क्या कॉमन आया 120 को हम लिख सितने हैं, तीन का वाट देन कित्ते बाढ़ देना carry to लूज प्लस 35 में से 3 बार देनार पीछे बजकी हमारा क्या 25 और ओर इर को बार आगया, B3 में से एक हमी बार आगया पीछे बचकति वह बहुते में लिखा है चार एस्कोर प्लज पांच बीस्कोर चार एंसे स्कोर ब्राबर के हमारा पास अब देखे इसको चैपने पतार चल रहे है कि चार स्कोर ङें पांच DESKोर पॉरी स्कूर उप्रवाल से लिया पर बेटम है यह चाहर ए प्लस पांच पी का पॉरी स्कूर इंटु कितना हमारे पास तीन आप देखिए यह पूरा पॉस्टर चला गया है तो पीछे क्या बच्छा तीन एपी बराबर तीन यहां पर तीन से तीन कड़ी है तो ए बी यहां होगा चलिए आज के लिए बस इतना ही आगे हम इससे प्रगार कोई परिक्षा होगी उनके परष्णों को हम यहां पहल करवाएंगे और उनको आस्थ तरिकिसे आसान से आसान तरिकोंसर करने का परियास करेंगे जे दिए जे बात